Hello my lovely viewers, welcome back to my channel Vinayak cooking and craft. तो गाइज़ आज मैं आपके लिए rang biranga achar की recipe लेके आई हूँ। ये अचार बहुत ही इंस्टेंट तैयार होता है, बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि ये अचार मैंने किस चीज़ से बनाया। ये अचार मैंने शिमला मिर्च से बनाया है और ये बनाना बेहद आसान है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Shimla mirch ka achar बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन शिमला मिर्च ले लिए हैं। आप कोई भी कलर का शिमला मिर्च चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन कलर के शिमला मिर्च लिए हैं, लाल, हरा और पीला, तीनों मैंने एक एक लिया है। तो आज मैं ये rang biranga achar बना रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ही कम समय में तैयार हो जाता है। और यहाँ पे मैंने सरसों तेल चार चम्मच लिया है, यानी कि फोर टेबल स्पून हींग मैंने लिया है यहाँ पे, और हल्दी पाउडर वन टेबल स्पून, नमक टू टेबल स्पून, और बाकी का नमक हम बाद में ऐड करेंगे। फ़िलहाल हम टू टेबल स्पून यहाँ पे नमक लिए हैं। मसालों में मैंने यहाँ पे ले लिया है जीरा, सौंफ, सरसों, मेथी, ये तीन, ये चारों एक एक चम्मच मैंने लिया है, यानी कि वन वन टेबल स्पून और हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे अजवाइन ले लिया है, one and half table spoon धनिया लिया है। तो सबसे पहले हम शिमला मिर्च को कट करेंगे। तो शिमला मिर्च को मैंने अच्छे तरीके से धो के अच्छे से पोंछ लिया है, इस पर बिल्कुल भी पानी नहीं लगा हुआ है। बर्तन भी साफ़ होना चाहिए, हाथ भी साफ़ होना चाहिए, बिल्कुल पानी न लगा हो, चाकू भी आपका बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। तो शिमला मिर्च को आप छोटे टुकड़े या फिर इस तरीके से लंबे लंबे में भी कट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लंबे लंबे में ही कट करूँगी। तो आपको सारे शिमला मिर्च को इस तरीके से पतले पतले स्ट्रिप की तरह कट कर लेना है। तो देखिए अंदर से बीज को आप हटा लीजिए और इस तरीके से इसे थोड़ा सा पतला पतला ही कट कर लीजिए। बिल्कुल पतला नहीं होना चाहिए, इस तरीके का होना चाहिए। तो देखिए सारे शिमला मिर्च को इस तरीके से मैंने कट कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। चम्मच या फिर हाथ की मदद से आप इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। आप चाहें थोड़ा सा बड़ा बाउल भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो देखिए नमक हल्दी मैंने मिक्स कर लिया है। अगर धूप है तो धूप में आप आधे घंटे के लिए रख सकते हैं, धूप नहीं है तो चार से पाँच घंटे के लिए इसे ढक के अंदर ही आप रख लीजिए। बिना धूप के भी ये अचार रेडी हो जाता है। तो मैं इसे ढक के रख रही हूँ चार से पाँच घंटे के लिए। उसके बाद हम बाकी का प्रोसेस करेंगे। तब तक चलिए हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है और इसमें हम सारे मसाले ऐड कर देंगे हल्का सा फ्राई करने के लिए। सिर्फ आपको सरसों को यहाँ पे नहीं भुनना है, सरसों को कच्चा ही यूज़ करते हैं। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे हल्का सा इसे हमें भुनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। भुनना इसलिए है ताकि ये थोड़े से क्रंची हो जाएं, तो हम इसका जब पाउडर बनाएं तो पाउडर अच्छे तरीके से बन जाए, इसके लिए इसे हल्का सा भून देते हैं। और बहुत दिनों से रखे होते हैं मसाले, तो भून देने से वो थोड़े ताज़े हो जाते हैं और आपका अचार भी जल्दी ख़राब नहीं होता। तो इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा रोस्ट हो गया है, गैस को ऑफ करेंगे और मसालों को हम निकाल लेंगे। तो देखिए मसालों को हल्का सा रोस्ट करके मैंने इसी सरसों वाले प्लेट में ही निकाल लिया है और इसे हम अच्छे तरीके से ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इनका दरदरा पाउडर तैयार करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे शिमला मिर्च को मैंने चार से पाँच घंटे रख दिया था और बिल्कुल अच्छे तरीके से इसमें बहुत ज़्यादा मतलब पानी देखिए छोड़ दिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि पानी से इसे बाहर निकालेंगे। तो देखिए मैंने शिमला मिर्च को इस तरीके से छन्नी में छान दिया है। तो देखिए ये मैंने पानी से बाहर निकाल लिया है और बिल्कुल साफ़ और सूखा हुआ बाउल चाहिए तो ये मैंने ले लिया है। और ये जो मसाले हमने भुने थे इसके हमने पाउडर भी तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने एक इस तरीके से तड़का पैन रख दिया है। इसके अंदर सरसों का तेल डालेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया, इसमें डाल देंगे एक पिंच हींग। और अब हम गैस को बंद कर देंगे, इस तेल को थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो देखिए अब ये तेल हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे इसके अंदर ऐड करेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक मैं आधा चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला था। अब ये है अचार का मसाला, इसे भी इसके अंदर ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और ऊपर से मैं हल्का सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और हाफ टेबल स्पून डाल देंगे विनेगर, जिससे कि आपका अचार लंबे समय तक टिका रहे, जल्दी ख़राब ना हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारा rang biranga achar बिल्कुल रेडी हो चुका है। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आपको इसे धूप भी नहीं दिखाना, अच्छे से साफ़ सुथरे कांच के डब्बे में आप इसे रख लीजिए और तीन से चार दिनों के बाद ये बिल्कुल खाने जैस योग्य हो जाता है। थोड़ा नरम जब हो जाता है तो बस आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो थैंक यू सो मच. अगर न्यू हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। और आप देख सकते हैं इस रंग बिरंगे अचार का रूप कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.